नमस्कार एक मुलाकात में आपका स्वागत है मैं हूँ राजीव जब व्योस्था से सवाल करना हो जब विसंगतियों पर चोट करना हो जब समाज के कई चेहरों को उजागर करना हो तो इसका एक बेहतरीन माध्यम है काटून कुछ आरी तेर्शी सी लकीरों से बने चेहरे उनकी भाव भंगिमाये और चंद शबनों से बना एक चूटिला वाक्य बस इतने से ही वो बड़ी से बड़ी बात कह दी जाती है जो अक्सर लंबी चोड़ी तकरीरों में पूरी तरह व्यक्त नहीं हो पाती है अक्सर अखबारों और पत्रिकाओं के एक कोने में समाने वाला काटून दरसल बेहद महतुपूर्ण होता है काटून की दुनिया में लंबी यात्रा तै कर चुके एक काटूनिस्ट आज हमारे साथ स्टूडियों में मौजूद है तो आईए उनसे इस दुनिया को थोड़ा और करीब से समझने की कोशिश करते है तरहम्दक जी आपका स्वागत है तरहम्दक जी बेसिकली राइपूर 36 गड़ की राजधानी राइपूर के रहने वाले हैं और यह हमारा सुभाग है कि आज हमारे साथ स्टूडियों में मौजूद है तरहम्दक जी पहला सवार आपसे ये है कि सबसे पहले आप ये बताएं कि काटून जगत में आपका पहला कدم कब और कैसे पड़ा जाजू जी सबसे पहले पता दो कि देजबंदू ही प्रवेशदार था मेरा इस लाइन में परतगारता के लाइन में और मेरा पहला काटून भी देजबंदू में छपा था जो मैंने इस पे बनाया था जो कंपूटर उस समने नहीं आया थे और कंपूटर जो है वो उनको 24 घंटे ही काम करना होता है तो मैंने कंपूटर की बात की थी कि वो कह रहा है कि हम लोग को इन लोग ने क्या समझ के रखा है हम लोग को भी 8 घंटे ही काम करना चाहिए तो इस तरीके से मैंने एक मेरे अंदर हूमर था तो जो पहला मैंने आगे बढ़ना चाहूंगा आप से यह जानने कोशिश करोंगा कि काटून की दुनिया में आपका प्रवेश्ट कैसे हुआ और आपके प्रिद्ना श्रोत कौन रहे देखिया था कि मेरे अंदर या तो मेरे हमारे परवार में ऐसा कुछ था कि हम सीधे वह बात नहीं करते थे ह हमारा जो कटायक्ष करने का हमारे एक तरीका था जिससे आगर आप बहुत दिन neden बाद हमारे घर में आएं तो हम कहींगे सूरज कहां से निकला इस तरीके के हमारे होते थे तो शायद का डर किस्त्ता ने मुझे काल्टूं की तरफ लाया तो मार्केटिंग भी की लेकिन भगवा इश्वर को शादिया मंजूर था कि मुझे इस फिल्ड में लाना है तो मार्केटिंग करते करते ही मुझे एक क्लाइंट ऐसा मिला जिसने कहा कि मुझे रोज काल्टूं चाहिए और मुझे उसके लिए रोज विज्ञापन देना है तो यह भी पब्लिक की जो डिमांड थी मार्केट की डिमांड थी और इस डिमांड को आपने पूरा किया और उसको खुद पूरा किया आपके अंदर आफ कोर्स हुमर रहा है तभी तो आप इसको पूरा भी कर पाए जे आगे बढ़ते ह हैं आप एक पत्रिका निकालते हैं का टून वाज के नाम से और ये हैँ उनी सो च्यानवे से निकाल रहे हैं जिसके की निखिया develop कर लूँ किसी एक बार में चले जाओं दिल्ली बाम में चले जाओं और एक किसी एक बार का स्टाफ कार्टूनिस बन जाओं लेगि मैंने देखा कि स्टाफ कार्टूनिस बहुत सारे हैं देश में और आपने अपना लोग काम कर रहे हैं तो मेरी रूची हमेशा यह करने में और फिर मैंने सोचा कि वो काम किया जाए जो नहीं हो रहा है, तो मैंने पत्रिगा शुरू की, हाला कि बहुत कठिन तो था ही, क्योंकि मद्यमवर्गी परिवार का व्यक्ति नौकरी करने वाला व्यक्ति एक अपनी पत्रिगा शुरू करना चाहे, वो भी और अलग तरह की, जिसमें आप किसी को सिर्फ नुक्सान ही पहुचा सकते हैं, फाइदा तो पहुचा नहीं सकते हैं, तो फिर भी मुझे लगा कि वो किया जा सकता है, और मैंने शुरू की, और शुरू की क्रिपाए कि आज 21 साल हो गए हम उसे कर रहे हैं, आपकी पत्रिका में पुराने कार कि इसलूई की रख्शमन की बात की जाए चाहे शांकर Krs की बात की जाए तो यह अब जो नए कार्टनिस्ट हैं, उन में क्या संभावना है आप देखते हैं देखते हैं पुराना जो समय था उसमें अकबारों का एक अलग औरा था उस समय नेट और इंटरनेट ये सब नहीं थे तो आदमी अकबार पढ़कर ही समझ पाता था कि देश में क्या हो रहा है तो वैसे ही करальных कादूम नाता था और दूसे दिन शॉपता था अर फिर्मस होता था जो схलति हो कि अबर ज़़ाया चलता चलता हुँ ज्यादा का है शुक्त बनने में और उसको बहुत जल्दी बनाकर बहुत जल्दी परोचना हुब परोस्ना होता वह उसके माध्यम से उसको जल्दी भेज सकता है हाला कि उसको भी पता कि कितने दिन कितने देर चलेगा तो यह इस परदा इस दौर की काटूनिश्टों के साथ है और उसके साथ ही टेक्नोलोजी की समझ उनको विक्सित करनी पड़ रही है उन्हें कलर करना पड़ रहा है इस्तेमाल कर रहे हैं क्या आप इस्तेमाल कर रहे हैं कंप्यूटर का सभी को इस्तेमाल करना जरूरी है क्यों भले ही आप हाथ से काटू बनाते हैं यह उसके सकैन करके रंगीन बनाना हो उसमें शब्द लिखने हो उसमें आप कंप्यूटर से ही करते हैं तो यह दोनों काम इसमें माज़मी सत्माल होता है कोई भी कोच्वाटनिष्ट बहुत कम है जो कंपूटर में ही बनाते हो पूरा क्योंकि हाथ इतना चाप कर सकते हैं विख यूमर लाते कहां से दोनों ही कठिन हो गया है ऐसे में काटूनों के लिए काटूनों के लिए आप कितना स्थान सुरक्षित कर बाते हैं क्योंकि इन्हें समझने और सहने के लिए अलग ही मिजाज की जरुरत होती है आजकल सहिस्णुनुता शब्द से जदा तो असहिस्णुनुता चल रहा है हमारा देश में और वो कार्टनिष्ट को कारण नहीं चल रहा है लेकिन सही बात तो यह है कि असहिस्णुनुता और सहिस्णुनुता जो शब्द हैं वो अभी ज्यादा चल रहे हैं पहले तो लोग समझते नहीं थे और सहष्टूत रहते थे जैसे कि नहरू जी के समय में शंकर पिले कार्टनिश थे जो दिल्ली के जिन्हों संकर फिकली निकाली थी उनको नहरू जी ने स्वेम कहा था कि don't spare me शंकर बिल्कुल मैं उस सवाल पर मैंने सोच भी रखा था कि उस सवाल आप से पूछूँगा लेकिन चुकि आपने अभी अपना जवाब के तहट ही वो सब्सक्राइट ही है क्योंकि उस समय के राजनेता जो थे वो स्वयम पर हसना जानते थे अभी भी कुछ राजनेता है जैसे ल सही है और ऐसे चीजों से बचने की कोशिश राजनेता भी करते हैं आज की तारीख में अगली सवाल की और आओंगा क्योंकि पिछले दिनों शार्ली आब दो पर कार्टून बनाने के कारण ही आतंकी हमला तक हो गया था यह भी सहिशनुता और सहन्शिलता की बात में कर रह है लेकिन यदि आप किसी चीज को लेकर एक्टिविस्ट होया है अगर आप किसी एक उसकी जो सीमा है उसको लागेंगे चाया किसी भी चीज में हो अगर आप पत्रिकारता में सीमा लागेंगे अगर आप सामाने जीवन में सीमा लागेंगे तो आपके उपर हमला हो गई त उन कार्टनिस्टों ने जो काम किया था, वो उन्होंने किसी को चिलाने के लिए किया था, और लगातर वो उनको चिलाना चाह रहे थे, तो उसकी वो प्रतिक्रिया थी, तो मैं उसको कार्टनिस्ट के तौर पे बहुत ज्यादा वो नहीं मानता हूं, क्योंकि वो एक्टिवि है देख कार्टनिस्ट जो होता है वो आपके चेहरे की विशेष्टा को पकड़ता है यह और पहले के दोर में जब पुराने कार्टनिस्टों के समय में लोग लोग के अलग-लग वेश्बुशा होती थी आज कल तो वेश्बुशा भी लोगों की इतनी सामान होगा है कि पता नहीं चलता है कि वो नेता है कि आदमी है बिलकुल नेता है कि आदमी है तो यह भी आपका यूमर है तो वो उस समय अलग-अलग दाड़ ही होती थी वो हाला कि अच्छा है कि आज हमारे प्रदान में लेकिन एक ड्रेस तो है जो आप कोटी पहनते हैं कुर्टा पैजामा प नेता है तो टोपी है तो उसी तरह के से आज जो प्रहनमंति नरेंग मोधी है उनकी दाड़ी के करण उनको बनाना असान है और उनका चेहरा करिकेचर के लाइक है और वही कुछ सपाट चेहरे रहूल गांदी का चेहरा सपाट है लेकिन राहुल गांधी भी तो बीच-बी जो राजी गांधी की जी की नाक लंबी थी तो कार्टमिस्ट उनको उनकी नाक को लंबी करके उनका बना लेते हैं आसानी से तो राहूल गांधी का काड़ू मुनाने भी कठीन है और कोई ऐसे ने था और जो अभी वर्तमान में पहले तो नरसिम्मा राउ जी थे बहुत बढ प्रोट थे ना तो वो वराणे बड़ा आनब आता था और महिल जो नेत्री हैं उन में किसका काड़ून बनाना आसान है और उन में किन का काड़ून महिलां न t娘 माहिलां नेत्रियों में तो इंद्रा गांधी का सबसे अच्छा बंता था cause वो ही सब ब्से बड़ी लंबे- में तक महिला नित्री रही है अभी तो कोई ऐसी महिला नित्री वैसे मायवती जी है या बीजेपी के कई कई महिला नित्री है है, है, हमाया वाति जी के बनाना आसान है. क्यों क्ठीन है उनका? क्यों उनकी एक उनकी हाइट कम है सिर्फ, वो एक चीजे बाकी सब संतुलीद से उनका छेरा, हुपसूरत है उनका मिनाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, या फिर उनकी नाक लंबी हो, या बाल कुछ अलग हो जैसे इंद्रा इंदरिगांगी जी का कीनाक लंबी थी और उनके बाल एक तरह के थे जिसमें हलका सावाईट होता था सामने. एक इस्टाइ時候 हो तो उसके इसटाइल होता है कुछ तो उसके वाता रहे हैं जिसे गंदी जी अगले सवाल की और बढ़ते हैं और अगला सवाल यह है कि प्रिंट मीडिया का काटून नए मीडिया में नए आवतारों के साथ प्रकट हो रहा है नए मीडिया मतलब डीजिटल मीडिया जो है उसमें विविन ने चैनलों में काटूनों के लिए स्थान बनाया जा रहा है आपको क्या लगता है कि इससे काटून की जो विधा है वो सशक्त होगी बिल्कुल यह तो शशक्त होना ही है मतलब सुरू में हमें प्रशन किया था ज करने कि हो चुका है फेस्बुक में हर आदमी काट्टनिश्ट हो चुका है वह ऐसे कमेंट करता है जो आपको लेंगा कि इस पर काल्डू मन सकता था हाला कि हो सकता है भी लग बहूत निकाल रहे हैं लेकि कई बार अच्छी चीज़े भी आ जाती हैANS तो आज असे और एक सवाल ये है तरम्बग जी कि आज की तारीख में अगर आपको एक कार्टून बनाना हो तो आपके जहन में कौन सा विशे सबसे पहले आता है आजकल विशे विशे की बात कर विशे तो सबसे पहले politics ही होता है सामानिता है क्योंकि सिर्फ राजनिती ही हमारे देश में सबसे ज़्यादर तुरन बदलती रहती है हर दिन जो आदमी अकबार पढ़ता है वो सबसे पहले राजनिती ही पढ़ता है कि देश में क्या हो रहा ह तो वो राजनिती पर ही हम सबसे पख़ेँ कार्टून बनाते हैं और जो भी उस समय के लीड हो जैसे भी आड़ी तिर्ची रेखाओं से आप लोगों तक अपनी बात पहुंचा पाते हैं बहुत आसानी से पहुंचा पाते हैं आपको नहीं लगता कि समाज में कुछ परिवर्तन लाना हो उसके लिए कार्टून एक अच्छा जरिया हो सकता है कार्टून बहुत ही शशकत माध्यम है सदते कहने का आज आप देखिें की जितने भी मेसेज आप जनता को बताते हैं अगर आप सामाने कि को मोबाइल में बात करते हुए कार नहीं चलाना चाहिए तो इस सब को पता है लेकिन जब आप वो उसको काल्टून के रूप में दिखाते हैं कि वो मुबाइल में बात करते गरते जा रहा है फिर आगे सेकंड फ्रेम में उसका एक्सिडेंट हो गया और थर्ड फ्रेम में वो अस्पिताल में पड़ा है तो वो ज्यादा उनको असर करता है और काल्टून इसलिए भी सबस इसलिए के लिएक तो हमारे प्रयास रहता है कि हम जितने भी परियाव रहन दिवस हो जो समय अवेर करना हो जल है तो कल है जैसे विशय हो इस पर हम काल्टून के माध्जह से प्रतिवगताहे करते हैं उस पे एक्जिबिशन लगाते हैं तो उसका लोंग पर ज्यादा असर पड़ता है जी तो इसी से एक सवाल ये उठता है कि अभी तक आप तें आपका ये एक लंबा सफर रहा और आगे आपके दिमाग में आपके मन में क्या विचार है कि इस विदा को आगे कैसे बढ़ाया जाए हम किसी ये विदा हमको आगे बढ़ा रही है असल में विदा तो किस प्रकार प्रेडित किया जाई आए इस विदा की और तो उसके हम प्रत्रेивать करते हैं स्कूल करते हैं हम उसमें से लोगे को निकालते कुछ होता क्या है कि लोग के लुए क्षितरी किने की ne सब्सक्राइब लेकर लेकि में पहले सकूल लेवल में लेबल तो हम सकड़ीत करते हैं कि तो मैंने में बहुत पहुत बहुत जानकारी कि कि आप न सिर्फ अपने काटून अपनी जो विधा है आप खुद को सवार रहे हैं बलकि आप अपने साथ-साथ इर्द गिर्ज आपके बसे हैं लोग और जो इस विधा को आगे मतलब इस विधा में रचे बसे हैं लेकिन वो आगे नहीं बढ़ पाए उनको आप आगे काम कर रहे हैं तो शुक्रिया त्रेंबग जी कि आपने चर्चा के लिए वक्त निकाला आप बहुत बहुत धन्यवाद आज के लिए बस इतना ही एक मुलाकात में फिर मिलेंगे किसी नई शक्सियत के साथ तब तक देखते रही है डिवी लाइव नमस्कार हुआ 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 है